हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं Raj comics में super commando Dhruv का एक और कॉमिक्स विशेषांक, aaya chumba. तू मुझसे जीत नहीं सकता ध्रुव, मेरे पास मैग्नेटिक पावर है, दुनिया की सबसे बड़ी शक्ति। हार मान ले, हार मान ले। तुम समझे नहीं चुंबा, तुम्हारा समय खत्म। आह! अब तू एक चलता फिरता चुंबक बन गया है ध्रुव। कुछ ही पलों में तेरा पूरा शरीर इस कबाड़ के नीचे दबा होगा, क्योंकि तेरे शरीर का चुंबकत्व इनको अपनी तरफ खींचेगा। तेरे शरीर में भी तो काफी लोहा है चुंबा, पहले मैं तेरी तेरी तरफ ही खिंच जाता हूँ। अरे अरे, ये तो मेरी तरफ ही आ रहा है, इसके साथ साथ सारा कबाड़ भी मुझ पर आ गिरेगा। इसका चुंबकत्व खत्म करना होगा। अब बोल, तू क्या करेगा चुंबा? तेरा खेल खत्म हो गया, तू खत्म हो गया। अब मैं तेरा जबड़ा तोड़ूंगा, तेरी हड्डियां तोड़ूंगा, तुझे अपाहिज बना दूंगा, अपाहिज। नहीं नहीं नहीं। ओह, फिर वही बुरा ख्वाब। ये शैतान ध्रुव तो सपनों में भी मेरा पीछा नहीं छोड़ता। जिंदगी नर्क बनाकर रख दी है शैतान ने। चुंबा के बारे में जानने के लिए पढ़ें चुंबा का चक्रव्यूह। ये कॉमिक्स चैनल पर वॉइस बोर्ड में ऑलरेडी अपलोड है। कृपया ध्रुव की, super commando Dhruv की प्लेलिस्ट ओपन कर लें। नहीं, जिंदगी को नर्क तो तुमने खुद बनाया है डर के कारण। पाप का रास्ता छोड़कर चुंबा। कौन कौन हो तुम? बंद कमरे में कैसे आ गए? मैं तुमको बचाने आया हूं। जब तक पाप नहीं करोगे तुमको चैन नहीं मिलेगा। डर का त्याग करो और पाप करो। <laughs> एक बार ध्रुव की पिटाई खा लोगे तो पाप की जगह राम राम बोलने लगोगे। पाप दंड से नहीं डरता, सजा दोगे तो पाप और बढ़ेगा, लेकिन पाप के रास्ते पर चलता रहेगा तो सम्राट बन जाएगा तू। तेरे पास तो शक्ति है, फिर क्यों डरता है तू? मैं दिखाऊंगा तुझे राह, दुनिया पर राज करने की राह। चलेगा उस राह पर? चलूंगा, लेकिन इसके बदले में तुम क्या चाहते हो? भक्ति, तेरे जैसे पापियों की भक्ति जो भगवान तुझे नहीं दे पाया वो मैं दूंगा तुझको। बोल, कबूल करेगा तू मुझे अपना भगवान? करूंगा, जो कहोगे वो करूंगा। तो ले इस श्याम खंड को हमेशा अपने पास रखना, यही बनाएगा तेरे मेरे बीच का संबंध। अब आ, पाप की राह टेढ़ी भी है और कठिन भी, तुझको बहुत काम करना है। लगभग एक महीने बाद राजनगर की सीमा पर। हम्म, इसमें अश्वगंधा और कुछ पंचाष्ट मिलाना पड़ेगा। मैं कांच से हीरा बनाकर ही रहूंगा। अरे अरे, ये क्या, कमरे में पानी कैसे बरसने लगा? क्या छत चू रही है? नहीं, ये तो कृत्रिम मेघ है। <laughs> ठहर तो शैतान, मैंने तुझको प्राचीन रसायन ज्ञान सिखाकर बड़ी गलती की, लेकिन मुझे भी क्या पता था कि तू सीख कर मेरे ही कान काटेगी। सॉरी सॉरी नाना जी, अब नहीं करूंगी। नहीं करेगी तो मारूंगा। अरे यही देखकर तो पता चलता है कि मेरी श्यामली कितनी, वो क्या कहते हैं, इंटेलिजेंट है। तू ही तो एक दिन दुनिया को ये बताएगी कि हमारा प्राचीन भारतीय रसायन ज्ञान पश्चिमी ज्ञान से कहीं श्रेष्ठ और विकसित है। आप क्या पढ़ रहे थे नाना जी? ये वाली किताब तो मैंने पहले कभी नहीं देखी। इस ग्रंथ को मैंने आज ही निकाला है। इसमें ऐसे ऐसे मिश्रण बनाने की विधियां हैं जिनके बारे में पश्चिमी वैज्ञानिक सोच भी नहीं सकते हैं। इस ग्रंथ को बहुत सावधानी से रखने की जरूरत है, क्योंकि अगर ये गलत हाथों में पड़ गया तो इससे पूरी दुनिया को खतरा हो सकता है। इसलिए तो ये ग्रंथ मुझे चाहिए। ओह, यानी खबर पहले ही फैल चुकी है। खैर, तुम जो भी हो अंदर नहीं आ सकते। इस घर की दीवारें बहुत मजबूत हैं। हर मजबूत दीवार में लोहा जरूर होता है, और लोहा चुंबक सम्राट चुंबा के सेवक रटारा के इशारों पर नाचता है। ओह, दीवार में लगा सरिया अपने आप निकल गया और दीवार टूटने लगी। इस ग्रंथ में एक ही ऐसा खतरनाक मिश्रण है जिसको ऐसा खतरनाक इंसान चाहेगा। मैं इस ग्रंथ में से उस मिश्रण की विधि ही फाड़ लेता हूं। अब इसको नष्ट कर दूं? नहीं, फिर ये मिश्रण हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। इतनी दुर्लभ वस्तु को नष्ट करना उचित नहीं है। श्यामली, मैं इसको रोकता हूं, तू इस पेज को लेकर जाओ और मदद लेकर आ। लेकिन नाना जी, जाओ। ओह, यहां पर मदद कहां से आएगी? और आ भी गई तो ऐसा कौन है जो रडार जैसे खतरनाक प्राणी से निपट पाएगा? पर कोई तो होगा, जरूर होगा। ची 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 ची। मेरे रास्ते से हट जा बुड्ढे, अपनी हत्या का पाप मेरे सर पर मत चढ़ा। मुझे तेरी जान नहीं, वो पेज चाहिए जो तूने अपने नातिन को दे दिया है। मुझे उस लड़की के पीछे जाना है। हट! आह, तुझे वो पेज कभी नहीं मिलेगा रटारा, क्योंकि तू यहां से बाहर ही नहीं जा पाएगा। ओह, आग आग मुझे ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाती है नाना जी। ये मामूली आग नहीं, रासायनिक आग है। इसका तापमान आम अग्नियों से कई गुना ज्यादा है। इसमें पैर रखते ही तेरा कवच गलकर पानी बन जाएगा। तो फिर मुझे उसी रास्ते से जाना पड़ेगा जिस रास्ते से मैं आया था। इसका मौका भी तुझे नहीं मिलेगा रडारा। इस बूटी को रासायनिक आग में डालने से धुएं का मिश्रण उठेगा, वह तेरे लौह कवच को नष्ट कर देगा। आह, आह! और ये क्या, रडारा के ऊपर जो रसायन गिरा है वह धुएं के मिश्रण को निष्क्रिय बना देने वाला है। जल्दी ही कुछ करना होगा। लेकिन रडारा संभल चुका था। उसकी मैग्नेटिक बीम सरियों से टकराई और किरणों के इशारों पर मुड़ता हुआ सरिया वृद्ध के शरीर को कसता चला गया। हा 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 हा, अब तू यहीं पर जलकर मरने का इंतजार कर, मैं तो चला तेरी नातिन के पीछे। उफ, श्यामली अभी ज्यादा दूर नहीं जा पाई होगी, रडारा उसको पकड़ लेगा। एक अकेली लड़की भला ऐसे शक्तिशाली से कैसे निपटेगी? श्यामली अब अकेली नहीं थी। और फिर नाना जी ने मुझे भगा दिया। Don't worry Shyamali, अब रडारा से मैं निपटूंगा। चलो मुझे बताओ कि कहाँ है रडारा। वह है ध्रुव। ओह, ये तो बहुत तेज रफ्तार से हमारी तरफ आ रहा है और इसके इरादे नेक नहीं लगते। देखते हैं कि जब इसको रास्ता ही दिखना बंद हो जाएगा तब ये किस तरफ जाएगा। और ये काम करेगा मेरा स्मोक बम। अब या तो ये रुकेगा या कहीं टकरा कर अपनी हड्डी पसली तोड़वाएगा। तुम उतर जाओ श्यामली, अब मैं इससे निपटूंगा। ध्रुव का अंदाजा बहुत कम गलत होता था, लेकिन कभी कभी हो भी जाता था। धड़ाक!
आह, इसने तो धुएँ में भी रास्ता ढूंढ लिया। रडारा की एक्सरे रडार तरंगें अंधेरे में मक्खी तक को पकड़ सकती हैं। मेरा नाम रडारा यूँ ही नहीं रखा गया बच्चे। ध्रुव का दिमाग कुछ पलों के लिए अंधेरे में डूब गया और रडारा श्यामली की तरफ़ लपक पड़ा। उफ, अब क्या करूँ? इस कागज़ को छुपाना बहुत ज़रूरी है और वह भी ऐसी जगह पर जहाँ रडारा कागज़ को ढूंढ ही ना पाए। ओह, ये जगह बहुत बढ़िया है। गोदाम, राज पेपर्स एंड प्रिंटर्स। इन कागजों के ढेर में से रडारा एक खास कागज़ को कभी ढूंढ नहीं पाएगा। ए लड़की, तू अंदर कैसे घुस आई और कागजों में क्या छुपा रही है? कर्मचारियों को जवाब सुनने का वक्त ही नहीं मिला। कुछ गड़बड़ है, यहाँ से भागो। तू समझती है कि मैं वह पेज ढूंढ नहीं पाऊँगा? मैं उसे ढूंढूँगा भी नहीं। तू खुद बताएगी वह पेज कहाँ है। यकीन नहीं आता तो देख लो। अब बता, वरना एक ही झटके में तू फांसी पर झूल जाएगी। मर जाऊँगी, लेकिन प्राचीन भारतीय ज्ञान का दुरुपयोग नहीं होने दूँगी। तो मर, कागज़ में अपने आप ढूंढ लूँगा। आ आ बेबसों पर जुर्म ढाना बुजदिलों का काम है, तेरे जैसे बुजदिल का काम। ध्रुव, thank God कि तुम जल्दी होश में आ गए। ओह, तो तू ध्रुव है। ज़रूर वही ध्रुव होगा जिसने चुंबा को पहले हराया था। यानी पेज लेने के साथ साथ उस पुराने अपमान का बदला भी चुकाना होगा। तू ना तो कोई पेज ले जाएगा और ना ही बदला ले पाएगा, क्योंकि तू यहाँ से बाहर जाएगा ही नहीं। जल्दी कुछ करो ध्रुव, वरना ये तो हमारे सिर फाड़ देगा। चुंबक चुंबकत्व को खत्म करने का सबसे तेज रास्ता ऊष्मा है, लेकिन यहाँ पर ऊष्मा का प्रयोग किया तो भयंकर अग्निकांड हो सकता है। ओह, इसकी चुंबकीय किरणें मेरे धातु के ब्रेसलेट और शू रिंग से आ टकराई हैं। यानी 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 अब तेरे शरीर पर रडारा का कब्जा है। अब तेरे हाथों और पैरों को मैं चलाऊँगा। आह आह, ये रसायन तो काम में आ सकते हैं। इन दोनों रसायनों को मिलाने से जो प्रतिक्रिया होगी उससे भारी मात्रा में ऊष्मा भी पैदा होगी। वह रडारा का चुंबकत्व नष्ट कर देगी और ऐसी ऊष्मा से आग भी नहीं लगेगी। ध्रुव को बचने का कोई रास्ता सूझ नहीं रहा था। आह, दिमाग अंधेरे में डूब रहा है। तभी, ओ, तू मुझ पर कोई रसायन फेंक रही है, लेकिन रडारा की रडार सेंस सब कुछ भांप लेती है। इस, इस रसायन को मैं अपने चुमकर चुंबक जाल से रोक लूँगा। छपाक, और तुझे इस धृष्टता की सजा दूँगा। दोनों मच्छर रास्ते से हट गए। अब मैं वह कागज़ ढूंढूँगा। मैंने उस कागज़ का रूप देखा हुआ है। अब मेरा मैग्नेटिक ब्लास्ट सारे कागजों को हवा में उड़ाएगा और मैं हवा में उड़ते अलग अलग कागजों में से उस खास पेज को पहचान लूँगा। तुम ठीक हो ध्रुव? हाँ श्यामली, लेकिन इस आफत को रोकने का कोई रास्ता सूझ नहीं रहा है। मैंने रासायनिक प्रक्रिया द्वारा ऊष्मा पैदा करके इसके चुंबकत्व को नष्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन इसकी एक्सरे रडार सेंस ने मेरे हमले को पहले ही भांप लिया। इसकी रडार दृष्टि को बेकार करना होगा, फिर इस पर कब्जा पाया जा सकता है। हा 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 हा, ये रहा वह कागज़, मिल गया मुझे वह पेज। सोचो ध्रुव, कुछ तो सोचो, समय बिल्कुल नहीं है। क्या करूँ? एक्सरेज को तो सिर्फ़ लेड धातु ही रोक सकती है, लेकिन यहाँ पर लेड कहाँ? आ, क्या हुआ? मिल गया लेड। तुम इसका ध्यान बटाओ श्यामली, ताकि मैं इस पर वार कर सकूँ।
अब मैं तो चला, चुंबा उस्ताद का काम भी हो गया और ध्रुव को पटकनी देकर मैंने उनका बदला भी ले लिया। अब ध्रुव को मारने के लिए रुकना ज़्यादा, रुकना समय की बर्बादी होगी। ठहर रडारा, तू मेरा कागज़ देकर यहाँ से बाहर पैर नहीं रख सकता। तू बार बार ये क्यों भूल जाती है कि मेरा रडार सेंस किसी भी चीज़ को अपने तक पहुँचने से पहले ही भांप लेता है और फिर मैं उसको इस लायक ही नहीं छोड़ता कि वह चीज़ मुझ तक पहुँच सके। अब यही हाल तेरे रडार सेंस का होने वाला है। मैं इसको इस लायक छोड़ूँगा ही नहीं कि दोबारा तू उसका इस्तेमाल कर सके। आह, ये तूने मुझ पर क्यों फेंक क्या फेंक दिया है? मुझे कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा है? मेरी रडार सेंस काम नहीं कर रही है। ये प्रिंटिंग इंक है रडारा, जिसमें लेड धातु काफ़ी मात्रा में मौजूद होती है और यही लेड तेरी एक्सरे रडार सेंस को रोक रहा है। मेरी चुंबकीय शक्ति अभी भी मुझमें मौजूद है। मैं अभी इसे इंक को साफ़ करके उससे तुम दोनों को खत्म कर दूँगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं aaya chumba के दूसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।